तो हेलो भाई, मैं हूं Arjun Suthar. तो स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज अपने सामने एक गाड़ी है, हम आए हैं mg के मीडिया ड्राइव में और उसी के बीच आज अपने सामने है mg की MG5, एक व्हीकल जो भाई बेसिकली इलेक्ट्रिकल बेस्ड है, इलेक्ट्रिक व्हीकल रहने वाला ही है।
ये गाड़ी mg और JSW के कोलैबोरेशन के बाद की व्हीकल रहने वाली। mg और JSW ने हाल ही में बताया था कि हर छह महीने में एक नई गाड़ी रहने वाली आने वाली है, तो उसी को देखते हुए MG5 का कॉन्सेप्ट रिवील किया है। ये इंटरनेशनल मार्केट में सेलिंग व्हीकल है। और इस गाड़ी की बात करें, स्टेट वैगन कॉन्सेप्ट पर रहने वाली है। ये देखो भाई, लुक्स वाइज देखा जाए ना, एक टाइम था सिएरा का जमाना चलता था, टाटा सिएरा, उस टाइप का कुछ लुक देखने को मिलता है, बट बहुत ही ज्यादा मॉडर्न और एर्गोडायनेमिक गाड़ी रहने वाली है। फ्रंट में बात करें एलईडी प्रोजेक्टर्स, उसी के साथ ही एलईडी डीआरएल्स और इंडिकेटर्स का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे एयर एयर डैम्स मिल जाते हैं जो भाई बहुत ज्यादा मस्त दिखते हैं। उसी के साथ ही इस गाड़ी को भगाने में जो मजा आने वाला ना, वो भाई मैं बता दूं, 153 ब्रेक हॉर्स पावर का इसमें पावर मिलता है, 280 एनएम का टॉर्क, भाई बेमिसाल टॉर्क मिल जाता है। उसी के साथ ही 61 किलोवाट का बैटरी रहने वाला है। उसी के साथ ही 400 किलोमीटर प्लस का रेंज मिलेगा इस गाड़ी। जब फ्रंट से देख ही रहे हैं तो फ्रंट से अगर बात करें, यहाँ पे भाई देखो बहुत ही लुक वाइज है ना ये गाड़ी, किलर रहने वाली है, ये बात तो पक्की है भाई। बीच में सेंटर में देखा जाए तो भाई पियानो ब्लैक फिनिश में बहुत ही अच्छी सी ग्रिल दे रखी है। उसी के साथ ही mg का बड़ा सा लोगो, और नीचे देखें तो ये देखो mg का जो लोगो है ना, एक पियानो ब्लैक जो एक क्रोम जो दिया है ना भाई, वो बहुत मस्त दिख रहा है। ऑल ओवर कुछ ऐसा लुक देखने को मिलता है इसके डीआरएल के साथ में, और यहाँ पे चार्जिंग स्लॉट मिल जाता है। साइड प्रोफाइल की तरफ बढ़े तो इसमें 17 इंची के भाई व्हील्स मिल रहे हैं। यहाँ पे देखो 215 बाई 50 बाई 17 के इसमें व्हील मिल रहे हैं भाई। तो भाई देखो यार, स्टेट वैगन ऊपर से 17 की प्रोफाइल, उसी के साथ ही ये जो लुक है ना बहुत बेमिसाल बनाता है इस गाड़ी को। और इसमें कॉन्टिनेंटल के अभी टायर्स लग रखे हैं। उसी के साथ ही अगर नीचे देखें तो यहाँ पे देखना, ये ऑल ओवर mg का लोगो और ये जो एलॉय व्हील्स का लुक है, मेरे को तो भाई पर्सनली बहुत अच्छा लगा। आप बताना कमेंट में कैसा लगा। और लंबी सी पूरी गाड़ी लगती है यार, बहुत ज्यादा। इस गाड़ी की लेंथ की बात करें ना, 4600 mm लंबी ये गाड़ी रहने वाली है। 2059 mm इसकी विड्थ रहेगी। और उसी के साथ ही इस गाड़ी की बात करें 1543 mm इसकी भाई हाइट रहने वाली है। तो ऑल ओवर ये कुछ मामला है। इसका साइड में देखें तो यहाँ पे कैमरा देखने को मिलता है। ये इस गाड़ी में हमको एडास मिलता है, 360 कैमरा मिलता है, और यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है जिससे इन और आउट आप कर सकते हो। ऊपर रूफ रेल्स दे रखे हैं। उसी के साथ ही इस गाड़ी में टॉप एंड वेरिएंट्स और, और ज्यादा स्पेक्स में सनरूफ का भी ऑप्शन रह सकता है। अभी यहाँ पे इस मॉडल में नहीं देखने को मिल रहा। अब देखते हैं पीछे की ओर, पीछे इस गाड़ी में क्या देखने को मिलता है उसकी देख लेते हैं बातचीत। तो यहाँ पे भाई आप देखो, यहाँ पे मिल जाता है स्पॉइलर, और उसी के साथ ही high high mount stop lamp मिल जाते हैं। यहाँ पे देखो हाई माउंट स्टॉप लैंप है, ये रहा। और उसी के साथ ही नीचे देखें तो भाई वाइपर, डिफॉगर, ये सब तो मिल ही जाता है। ये सारी चीजें आज की डेट में नॉर्मल सी हो गई हैं।
एलईडी के साथ में आने वाली टेल लाइट्स और ये जो डिजाइन है ना, पर्सनली मेरे को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा है अपनी तरफ। ये गाड़ी का जो कॉन्सेप्ट मेरे को बहुत बढ़िया लगा इस गाड़ी का। एक स्टेट टाइप की गाड़ी तो होनी चाहिए इंडिया में। एक जो ट्रेंड पहले चलता था वो वापस आ रहा है धीरे धीरे। कहते हैं ना जमाना बदल रहा है, वो वाली बातचीत है। अब इसके बूट को ओपन करके देखना है भाई, बूट में जगह कितनी मिल जाती है, ये भी चेक कर ही लेते हैं यार, चेक कर ही लेते हैं। अब यहाँ पे देखो क्रोम की प्लेट मिल गई। अब देखो बूट को ओपन करते हैं। अब जब बूट को जब ओपन किया ना भाई, यार मैसिव बूट स्पेस इस गाड़ी में मिल जाता है भाई 479 लीटर्स का। और उसमें यहाँ पे व्हाइट एलईडी लाइट्स मिल जाती हैं जो काफी ज्यादा इसके लुक को एनहांस करती है, इसके लुक को बढ़ाती हैं। यहाँ पे शेड मिल जाता है जिसे हटाया जा सकता है, आप अपने बूट स्पेस को इंक्रीज कर सकते हो। और इस गाड़ी में जो रियर सीट है वो पूरी फोल्डेबल मिलती है। उसके बाद में इसमें 1367 लीटर का बूट स्पेस बन जाता है। ये बहुत बेमिसाल चीज है। अगर नीचे अगर अपन इसमें बात करें तो यहाँ पे कोई स्पेयर व्हील या फिर कह लो स्टेपनी नहीं मिलती यार, ये बहुत यार डाउन साइड है। नीचे देखो यही बातचीत है, थोड़ा सा डाउन साइड इसमें देखने को जरूर मिलता है, पर यार लुक्स के सामने इसमें छोटा सा कॉम्प्रोमाइज चलता है। अब बढ़ते हैं गाड़ी के अंदर की तरफ, यार अंदर क्या मिल जाता है। चलो पीछे अगर देखें तो पीछे की सीट पे अगर जब देखा जाए तो इसका पीछे की सीट में जो स्पेस है ना, इसका भाई झलकता है 4600 mm का लेंथ भाई बहुत ही बस। यहाँ पे आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसमें आप भाई दो ग्लास रख सकते हो। भाई ग्लास देखो कोई भी हो सकती है, ये ध्यान रख लेना। वो यहाँ पे सेंटर में देखिए एसी के वेंट मिल जाते हैं, यहाँ पे जगह मिल जाती है, आप फोन वोन रख सकते हो यार, कोई दिक्कत नहीं है, अपने मजे से रखो फोन वोन। और भाई सेंटर की जो बात है ना, ये कुछ ऐसा लुक देखने को मिलता है। आगे का लुक अपन को यहाँ से बैठ के आगे आपको मैं पूरा वॉक राउंड देता हूँ यार, वीडियो में बने रहो यार, बहुत मस्त है। यहाँ पे पावर विंडो के कंट्रोल मिलते हैं, फैब्रिक के साथ में सॉफ्ट टच जरूर दिया गया है डोर्स में। यहाँ पे देखो 10.25 इंच की इसमें डिस्प्ले मिल रही है जो कि इसमें यार डिसेंट इनफ है। और इसका रिस्पॉन्स आगे चेक करवाते हैं कि भाई रिस्पॉन्स कैसा है इसके टच स्क्रीन का। यहाँ पे चारों पावर विंडो के कंट्रोल और उसी के साथ में भाई बाहर के जो आउटर रियर व्यू मिरर्स हैं उसके कंट्रोल्स मिल जाते हैं। भाई बेमिसाल लगते हैं यार, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स मिलती हैं यार, और क्या लोगे यार इस प्राइस पॉइंट पे। प्राइस भी रिवील करेंगे पीछे, तो थोड़ा रुकिए रुकिए सब्र करिए। और इसमें ऐसा कुछ स्टीयरिंग व्हील मिलता है जो mg एस्टर में देखने को मिलता है, वैसा ही सेम सा मिल रहा है। यहाँ पे स्टीयरिंग पे सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं जिसमें भाई कि आप भाई सारे कुछ कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे देखिए डिस्प्ले, देखिए डिस्प्ले में सब कुछ इंफॉर्मेशन मिलती है, बैटरी से रिलेटेड हो गई, म्यूजिक से रिलेटेड हो गई। और यहाँ पे देखो, ये देखो भाई टेम्परेचर इसमें दोनों साइड का सेट किया जा सकता है। नीचे देखें तो यहाँ पे नॉब मिलता है जो आपके जो मोड है उसको सिलेक्ट करता है, रिवर्स हो गया, ड्राइविंग हो गया, न्यूट्रल हो गया। उसी के साथ में इसमें सबसे बढ़िया बात पता है क्या मिलता है, इसमें भाई थ्री रीजनरेटिव मोड्स मिल जाते हैं जिसके चलते आप थ्री स्टेज पे रीजनरेशन कर सकते हो। पार्किंग ब्रेक्स में इलेक्ट्रिकली मिल जाता है, इको सिटी स्पोर्ट्स मोड भी मिल जाते हैं, सिल्वर टच मिल रहा है यहाँ पे। दो आगे भी आप ग्लास रख सकते हो, पर ग्लास कौन सी रखनी है आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे ग्लव बॉक्स कुछ ऐसा देखने को मिलता है यार भाई, ऊपर देखो ना यार, यहाँ मजा खराब कर दिया पीली सी लाइट भाई यार इतना कुछ वाइट वाइट दे दिया ऊपर यार, एक लाइट और पीली दे देते यार, मतलब यार मजा नहीं आया, वाइट लाइट देते तो मजा आ जाता। एडास मिलने वाला, हाँ जी, इसमें एडवांस ड्राइवर टेक्नोलॉजी मिल रही है, असिस्टेंट सिस्टम मिल रहा है इसमें, जो कि एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, उसके साथ साथ लीन केप असिस्ट, जो मतलब एक जो कहते हैं ना स्पीड लिमिट असिस्ट हो गया, ये सारी चीजें फीचर्स इसमें देगा। अब यहाँ पे नीचे स्पेस ऐसा कुछ मिल जाता है जिसमें आप सामान भी रख सकते हो, उसके साथ में यहाँ पे यूएसबी के पोर्ट मिलते हैं, टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है और उसी के साथ ही 12 वोल्टेज का सॉकेट मिल जाता है। ये सारी बातचीत है इस गाड़ी की। और कुछ ऐसा लुक मिलता है भाई, 6 स्पीकर का सेटअप मिलता है इस गाड़ी में यार, स्पीकर्स के मामले में, सिस्टम के मामले में, और उसी के साथ ही लंबाई चौड़ाई इसकी काफी मस्त मिल रही है। और क्या ही लेंगे यार, ये सीधा कॉम्पीट करेगी या फिर डायरेक्ट कंपटीशन इसका कोई नहीं है। ये हम कह सकते हैं हैरियर से थोड़ा डिफरेंट एंड उसी प्राइस रेंज के आसपास आने वाली है ये गाड़ी। अगर बात करें इसकी इनिशियल प्राइसिंग की, ऑलमोस्ट 14 लाख से ये गाड़ी स्टार्ट होने वाली है और टॉप एंड की कीमत चलती रहेगी, बढ़ती रहेगी, 20-22 लाख तक जाएगी। एग्जैक्ट प्राइस फिगर्स अभी आए नहीं है। अगर ये गाड़ी इंडियन मार्केट में आती है धमाल तो मचाएगी। आप कमेंट में बताना आपको कैसी लगी ये गाड़ी।
और इसका कुछ फ्रंट लुक बताएं तो कुछ ऐसा है, mg का बड़ा सा लोगो है यहाँ पे, जो mg की खासियत है कि मोस्टली कार्स में बड़ा सा लोगो देखने को मिलता है।
एंड मेरे को तो भाई पर्सनली बहुत पसंद आई ये गाड़ी। एंड इसको देखने के बाद मेरा ऐसा ना दिल सा आ गया इस गाड़ी के ऊपर, भाई क्या ही कहने।
यहाँ पे फ्रंट में कैमरा मिल जाता है और चार्जिंग के लिए स्लॉट मिल जाता है।
सो I hope आपको ये गाड़ी अच्छी लगी हो। उसी के साथ ही mg की MG5 और हमारे यूट्यूब चैनल दोनों को सब्सक्राइब कर दो।
और यहाँ पे कुछ इस टाइप की प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाती हैं। और यहाँ पे बात करें कुछ ऐसा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है इस गाड़ी में।
उसी के साथ ही ये वाली बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन और सारी मिलती रहे।
और साइड से बात की जाए तो ये गाड़ी साइड से कुछ इतने ये साइज़ के व्हील्स देती हैं।
हम ऐसा ही कंटेंट आपके लिए लाते रहते हैं एंटरटेनिंग और उसी के साथ ही इंफॉर्मेटिव।
अगर साइज़ की बात की जाए तो इस गाड़ी में जो wheel size अपन को मिलता है दो सौ पंद्रह पचास।
So keep watching and मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में।